Hello everyone, CTET परीक्षा की तैयारी को ध्यान में रखते हुए मैंने आप लोगों के साथ CTET Paper 2 Science की एक स्पेशल सीरीज स्टार्ट की थी, एनसीईआरटी स्पेशल सीरीज, जिसके अंदर मैं आप लोगों के साथ कक्षा 6 से लेकर कक्षा 8 की एनसीईआरटी की साइंस की किताबों की इंपॉर्टेंट की पॉइंट डिस्कस करी थी। आज इस सीरीज का सिक्स्थ पार्ट डिस्कस करते हैं। I hope आपने इसके पहले के पार्ट देख लिए होंगे। अगर आपने इसके पहले के पार्ट नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में आपको उन वीडियोस की लिंक मिल जाएगी। चलिए वीडियो स्टार्ट करें। Hello everyone, I am Kajal Dhami and welcome to my channel Pupil Teacher. I hope आप सभी ठीक होंगे। अब चलिए सीधा वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। CTET की परीक्षा के अंदर विज्ञान हमसे 30 नंबर का पूछा जाता है, जिसको यहाँ पे दो भागों में डिवाइड किया जाता है, जिसमें से जो 20 नंबर होते हैं वो एनसीईआरटी की किताबों के अंदर में से कॉन्सेप्ट पूछा जाता है कक्षा 6 से लेकर कक्षा 8 की किताबों में से, और जो 10 नंबर है इनसे हमारी पेडागॉजी पूछी जाती है। इन वीडियोस के माध्यम से मैं पूरी तरीके से कोशिश करूंगी कि आप यहाँ पे 20 में से ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कर पाएँ। तो चलिए पहली स्लाइड की तरफ चलते हैं। पहली स्लाइड में पहला पॉइंट है पेनिसिलिन इज एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम। सबसे पहले ये डिस्कस कर लेते हैं कि पेनिसिलिन क्या है। पेनिसिलिन फर्स्ट एंटीबायोटिक है जो कि हमें अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने डिस्कवर करके दी थी। और एंटीबायोटिक क्या होती है, एक तरीके से मेडिसिन का काम करती है। और पेनिसिलिन को हम कहाँ से एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, इसे हम फंगस से एक्सट्रैक्ट करते हैं। अब चलिए नेक्स्ट पॉइंट डिस्कस करें। The largest part of our brain is. हमारे ब्रेन का जो सबसे लार्जेस्ट पार्ट होता है उसे क्या कहते हैं, उसे हम सेरिब्रम के नाम से जानते हैं। और हमारे ब्रेन को यहाँ पे तीन अलग-अलग पार्ट में डिवाइड किया जाता है। सबसे जो फ्रंट वाला पार्ट होता है उसे हम फोर ब्रेन के नाम से जानते हैं। दूसरा जो पार्ट है वो मिड ब्रेन के नाम से जाना जाता है, और जो सबसे बैक साइड वाला पार्ट है उसे हम हाइंड ब्रेन के नाम से जानते हैं। अब देखिए जो फोर ब्रेन होता है उसके अंदर सेरिब्रम पाया जाता है जो कि मेन थिंकिंग का काम करता है, इसलिए हमारे ब्रेन का जो सबसे लार्जेस्ट पार्ट है वो सेरिब्रम कहलाता है। अब चलिए नेक्स्ट स्लाइड की जरा पॉइंट डिस्कस करें। पहला पॉइंट हमारे सामने है the tissue that connect one bone to the other. यहाँ पे पूछा गया है एक ऐसे टिश्यू का नाम बताइए जो कि एक बोन को दूसरे बोन के साथ जोड़ने में मदद करती है, उसे हम लिगामेंट के नाम से जानते हैं। और अगर हमसे ये पूछ लें कि बोन को मसल से कौन सा टिश्यू जोड़ता है, बोन को मसल से यहाँ पे टेंडन के द्वारा जोड़ा जाता है। हमें ये दोनों पॉइंट यहाँ पे क्लियर होने चाहिए। अब चलिए नेक्स्ट पॉइंट डिस्कस करें। माइटोकॉन्ड्रिया, जिसे हम power house of the cell के नाम से भी जानते हैं, जो कि सेल के अंदर होने वाली सारी सेलुलर एक्टिविटी के लिए एनर्जी देता है।
अगर इसे यहाँ पे एटीपी के साथ मैच किया गया है, एटीपी क्या है? एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, जिसे हम एनर्जी करेंसी के नाम से भी जानते हैं। अब देखिए, अगर माइटोकॉन्ड्रिया को यहाँ पे एटीपी के साथ टिक किया गया है तो राइबोसोम को किसके साथ मैच किया जाएगा? राइबोसोम को प्रोटीन के साथ मैच किया जाएगा, क्योंकि राइबोसोम जो है वो प्रोटीन फॉर्मेशन में हमें मदद करते हैं। अब चलिए नेक्स्ट स्लाइड के जरा पॉइंट को डिस्कस करें। पहला पॉइंट हमारे सामने है, डाइजेशन के अंदर सलाइवा का यहाँ पे फंक्शन हमसे पूछा गया है। सलाइवा के अंदर जो एंजाइम पाया जाता है उसे हम सलाइवरी अमाइलेज के नाम से जानते हैं, जो कि स्टार्च को सिंपल शुगर में कन्वर्ट करने में मदद करता है। और उसके बाद ये खाना फूड पाइप यानी कि ईसोफेगस की मदद से स्टमक तक पहुंचता है। उसके बाद वहाँ पे फर्दर डाइजेशन का काम चलता है। नेक्स्ट पॉइंट है the function of gills in the fish is. जो फिश के पास गिल्स होते हैं उनका क्या कार्य होता है, क्या फंक्शन होता है? जो गिल्स होते हैं वो डिसॉल्व ऑक्सीजन को एब्जॉर्ब करने में मदद करते हैं। जैसा कि हमें पता है कि फिश क्या करती है, फिश रेस्पायर करने के लिए जो पानी के अंदर डिसॉल्व ऑक्सीजन होता है उसी को एब्जॉर्ब करती है और इसमें गिल्स यहाँ पे मदद करती हैं। अब चलिए नेक्स्ट स्लाइड के जरा पॉइंट डिस्कस करें। पहला पॉइंट हमारे सामने है the rise of mercury in a barometer indicate. सबसे पहले हम ये डिस्कस करते हैं कि बैरोमीटर क्या है। बैरोमीटर एक ऐसा डिवाइस है जो कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेजर करने में मदद करता है। अब ये पूछा गया है कि अगर बैरोमीटर में मरकरी का लेवल बढ़ जाता है तो वो क्या इंडिकेट करता है? वो ये इंडिकेट करता है कि मौसम बिल्कुल साफ है, एक फेयर वेदर है। अब चलिए नेक्स्ट पॉइंट डिस्कस करें। नेक्स्ट पॉइंट में यहाँ पे बोल रखा है कि अगर हम वुमेन की वॉइस का पिच देखें तो वो जनरली देखा गया है कि मेन की वॉइस की पिच से ज़्यादा होता है। अब ये पिच किस पे डिपेंड करता है ये जरा डिस्कस करते हैं। जो हमारा वोकल कॉर्ड है ये कितना लंबा है और साथ ही साथ ये कितना ब्रॉड है, इस चीज़ पे पिच डिपेंड करती है। और अगर हमसे कोई पूछे कि लाउडनेस किस पे डिपेंड करती है तो लाउडनेस इस चीज़ पे डिपेंड करती है कि हमारा जो वोकल ट्रैक है, जो वोकल कॉर्ड है, उसके अंदर जो कॉर्ड है वो कितनी बार वाइब्रेट करती है, इस चीज़ पे लाउडनेस डिपेंड करती है। और हमारा जो वोकल कॉर्ड है ये कितना लंबा है, ये कितना थिक है, इस पे पिच डिपेंड करती है। अब चलिए नेक्स्ट स्लाइड के जरा पॉइंट को डिस्कस करें। Which of the following hormones contain iodine? कौन सा ऐसा हार्मोन होता है जिसमें आयोडीन की मात्रा पाई जाती है? यह है थायरॉक्सिन, जो कि थायराइड ग्लैंड से रिलीज होता है। अगर थायराइड थायरॉक्सिन हार्मोन रिलीज ना करे तो हमारी बॉडी के अंदर आयोडीन डेफिशिएंट हो जाएगा, आयोडीन की कमी हो जाएगी।
जिसके वजह से हमारा नेक स्वेल हो जाता है, जिसे हम गॉइटर के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है galvanise iron sheet have a coating. अगर हमें आयरन के ऊपर गैल्वेनाइजेशन करना है, अब ये गैल्वेनाइजेशन होता क्या है? अब देखिए, जब हम आयरन के आर्टिकल स्टार्टिंग में लेके आते हैं तो वो काफ़ी शाइनी होते हैं और जैसे जैसे वो मॉइस्चर के कांटेक्ट में आते हैं और साथ ही साथ एयर के कांटेक्ट में आते हैं, आयरन रस्ट होने लग जाता है, यानी कि आयरन में जंग लगने लग जाता है। और अगर हम जंग लगने से बचाना चाहते हैं आयरन को, तो हम क्या करते हैं, उसमें एक जिंक की लेयर लगा देते हैं, जिस प्रोसेस को हम गैल्वेनाइजेशन के नाम से जानते हैं, ताकि आयरन के ऊपर जो रस्टिंग हो रही है इसको हम प्रिवेंट कर सकें। अब चलिए नेक्स्ट स्लाइड के जरा पॉइंट को डिस्कस करते हैं। पहला पॉइंट हमारे सामने है, after physical exercise we sometime get muscle cramps, this result due to. हमसे पूछा गया है कि कभी-कभार जब हम फिजिकल एक्सरसाइजेस करते हैं तो उसकी वजह से हमारे मसल में क्रैम्प होने लग जाते हैं, यानी कि मांसपेशियों में दर्द होता है। वो किसके कारण होता है ये पूछा गया है। एक्चुअली होता क्या है कि ग्लूकोज जब ब्रेकडाउन होता है तो ये बनाता है पाइरुवेट, और पाइरुवेट जब एनर्जी रिलीज करता है, जब हम कोई फिजिकल एक्टिविटी करते हैं तो उसके साथ एक एसिड रिलीज करता है जिसे हम लैक्टिक एसिड के नाम से जानते हैं, जिसकी वजह से हमारे मसल्स में क्रैम्प पैदा होते हैं। अब चलिए नेक्स्ट पॉइंट जरा डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है pituitary gland is located in. Pituitary gland कहाँ पे लोकेटेड होता है? ये ब्रेन में होता है, जिसे हम मास्टर ग्लैंड के नाम से भी जानते हैं, जो कि ग्रोथ हार्मोन भी रिलीज करता है, जो कि हमारी ग्रोथ को रेगुलेट करने का काम करता है। अब चलिए नेक्स्ट स्लाइड के जरा पॉइंट को डिस्कस करते हैं। यहाँ पे हमारे सामने एक मैच द फॉलोइंग दे रखा है, जिसमें हम सारे पार्ट को एक साथ ही डिस्कस कर सकते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे लिवर के बारे में, जिसे हम लार्जेस्ट ग्लैंड के नाम से जानते हैं, जिसके पास बाइल जूस होता है। ये बाइल जूस रिलीज करता है जो कि गॉल ब्लैडर के अंदर स्टोर होता है, जिसका मेन फंक्शन ये होता है कि ये फैट को इमल्सिफाई करने का काम करता है, फैट के बड़े ग्लोब्यूल को छोटे ग्लोब्यूल में तोड़ने का काम करता है। और ऐसे मैच द फॉलोइंग ऐसा ऑप्शन जिसमें ए का फोर दे रखा है वो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, और ऐसा सेकंड ऑप्शन में ही दे रखा है। अगर हम क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देखें तो सेकंड जो ऑप्शन है वो करेक्ट आंसर है। पर चलिए जरा बाकियों को भी जरा डिस्कस करें। अगर हम स्टमक की बात करें तो स्टमक के अंदर गैस्ट्रिक जूस रिलीज होते हैं, जो कि तीन अलग-अलग चीजें रिलीज करता है। सबसे पहले HCl जो कि एसिडिक मीडियम क्रिएट करता है ताकि पेप्सिन अपना फंक्शन कर सके, और पेप्सिन क्या करता है, पेप्सिन यहाँ पे प्रोटीन का डाइजेशन स्टार्ट करता है। इसके अलावा यहाँ पे अगर HCl यहाँ पे एसिडिक मीडियम को क्रिएट करता है तो इससे क्या होता है कि स्टमक के वॉल को प्रोटेक्ट करने के लिए यहाँ पे म्यूकस भी रिलीज कराया जाता है। अगर हम यहाँ पे मैच द फॉलोइंग के अकॉर्डिंग देखें तो स्टमक के लिए ये फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा, वेयर प्रोटीन डाइजेशन स्टार्ट, जहाँ पे प्रोटीन का डाइजेशन स्टार्ट होता है जो कि पेप्सिन के द्वारा किया जाता है। अब चलिए गॉल ब्लैडर की बात करें। गॉल ब्लैडर कहाँ पाया जाता है? ये लिवर के अंदर पाया जाता है, जो कि बाइल जूस को स्टोर करने का काम करता है। ये अभी हमने डिस्कस किया था। इसके अलावा अगर हम पेनक्रियाज की बात करें तो पेनक्रियाज क्या करता है, जो डाइजेस्टिव जूसेस होते हैं उन्हें स्मॉल इंटेस्टाइन में रिलीज करने का काम करता है। इस तरीके से हम CTET के परीक्षा में आने वाले साइंस के मैच द फॉलोइंग के क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.